हेलो स्टूडेंट्स, वो कहते हैं कि नई शुरुआत इंसान को जरूर डराती है, नई शुरुआत इंसान को जरूर डराती है, पर याद रखो सफलता उन मुश्किलों के बाद ही नजर आती है। तो मैं शुभम श्रीवास्तव स्वागत करता हूं आप सभी का Magnet Brains के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां मिलता है आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सारे सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर्स बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट। फ्री कहने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम आपको 2 4 10 वीडियोस दिखाने के बाद किसी तरीके के पेमेंट के लिए बोलते हैं। यहां पर आप सारे क्लासेस के वीडियो लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और वो भी पूरे क्वालिटी कंटेंट के साथ। मैं शुभम श्रीवास्तव लेकर आया हूं आप सभी के लिए class 12th biology NCERT exemplar की सीरीज, और आज हम आप पहुंचे हैं अपने तीसरे चैप्टर की तरफ। चैप्टर नंबर 3 human reproduction को आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आज हम डिस्कस करेंगे इसके mind map के बारे में। तो अगेन mind map में हम आ चुके हैं और mind map एक ऐसा लेक्चर है जिसमें कि हम इस पूरे चैप्टर को एक सिंगल वीडियो में कवर करने वाले हैं। ये वीडियो 40-45 मिनट का होगा, 40 टू 45 मिनट्स का ये एक वीडियो होगा जिसके अंदर हम इस पूरे चैप्टर को सम अप करेंगे। इस चैप्टर के पहले पॉइंट को पकड़ेंगे और इस चैप्टर के आखिर तक हम चलेंगे, एक एक चीजों को गौर से देखेंगे और हम ध्यान देंगे जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको हाईलाइट करते हुए हम अपने इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद इस चैप्टर से हमें एमसीक्यूज देखने हैं, very short type questions, short, long and case based, ये सारी चीजें हम देख करके अपने इस human reproduction नामक चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो human reproduction के बारे में मैं बोलूं तो ये एक ऐसा चैप्टर है, ये एक ऐसा चैप्टर है जो काफी ज्यादा आसान आपको लगता होगा, बहुत इंटरेस्टिंग भी है। आसान इसलिए लगता होगा, इंटरेस्टिंग इसलिए लगता होगा क्योंकि एक ऐसा चैप्टर है इस, क्योंकि इसे हम अपने खुद से रिलेट कर सकते हैं। एक ह्यूमन हम इस चैप्टर को रिलेट कर सकते हैं। इस चैप्टर को पढ़ते टाइम हम इमेजिन कर सकते हैं कि ऐसा हो रहा होगा, तो इमेजिनेशन जहां पर सामने आ जाता है तो वो चीजें हमारे लिए आसान बन जाती हैं। इसलिए किसी भी चैप्टर को पढ़ने के लिए सबसे पहली बात है कि जब हम उसे पढ़ रहे हैं तो जो भी चीजें हमारे सामने आई हमें कोशिश करना चाहिए कि उसका इमेज हम अपने दिमाग में बनाते चले जाएं। तो बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं कि भाई इस चैप्टर में हमें देखना क्या-क्या है। तो जैसे ही हमारा ये चैप्टर human reproduction स्टार्ट होता है, अगेन चूंकि ह्यूमंस के अंदर हम अगर बात करें तो ह्यूमंस के अंदर रिप्रोडक्शन जो है वो सेक्सुअल मेथड में होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होना है क्योंकि एक तरफ मेल पेरेंट है और एक तरफ फीमेल पेरेंट है, इन दोनों के गैमेट्स को मिलना है तो फ्यूजन ऑफ गैमेट यहां पर होना है। तो हम जान रहे हैं कि ह्यूमंस के अंदर जो रिप्रोडक्शन होगा सर वो सेक्सुअल मेथड होगा, सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होगा। क्योंकि ये sexual mode of reproduction show करेगा तो इसके कुछ इवेंट्स होंगे और हम जानते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के तीन इवेंट हैं। Number 1 is the pre fertilization event जो कि फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन से पहले होना है। Number 2 is fertilization and number 3 is post fertilization. Again यहां पे एक मिस्टेक है, इसको प्री नहीं है यहां पे, this is post fertilization event, post fertilization event.
प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट कहने का मतलब ये है कि ये वो फर्टिलाइजेशन है जो, ये वो इवेंट्स हैं जो फर्टिलाइजेशन से पहले होने हैं। मतलब हो सकता है कि ये फर्टिलाइजेशन की तैयारी है। इसके अंदर आ रहा है हमारे पास गैमेटोजेनेसिस। कहने का मतलब यह है कि गैमेट को बनाना है पहले, क्योंकि गैमेट का फ्यूजन हमारा मकसद है, गैमेट को फ्यूज करके हमें एक नए ऑफस्प्रिंग को जन्म देना है, तो उसके लिए जरूरत है कि जरूरत है कि हम एक गैमेट को गैमेट्स को फॉर्म करें, गैमेट्स को बनाएं, और उसी चीज को हम कहते हैं गैमेटोजेनेसिस। क्योंकि मेल गैमेट मेल बॉडी में बनना है, फीमेल गैमेट फीमेल बॉडी में बनना है, और दोनों गैमेट्स को एक जगह लाने के लिए जरूरत है कि गैमेट को ट्रांसफर करवाया जाए एक बॉडी से दूसरे बॉडी में। इसलिए इस प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट का जो दूसरा पार्ट है that is the gamete transfer. Gamete को ट्रांसफर किया जाता है। गैमेट को ट्रांसफर करने का मकसद यही है कि हम मेल गैमेट और फीमेल गैमेट को एक साथ ला सकें, ठीक है। इसके बाद आ जाता है जब हमारे ये मेल एंड फीमेल गैमेट एक साथ आ जा रहा होता है तो प्रोसेस होता है फर्टिलाइजेशन, जहां पर ये दोनों मिलते हैं एंड मिलने के बाद जाइगोट बना रहे होते हैं, ठीक है। अब चीजें आ जाती हैं हमारी पोस्ट फर्टिलाइजेशन में। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट वैसे इवेंट है जहां पर जाइगोट बन गया है, फर्टिलाइजेशन हो चुका है, जाइगोट बनने के बाद इस सिंगल सेल जाइगोट का फिर डिवीजन होना है, एंड डिवीजन होते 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 जब जब एक नया ऑफस्प्रिंग में बदल जाता है, एक फीटस में चेंज होता है, फिर एक बेबी में ये चेंज हो जाता है। तो ये सारी चीजें होती हैं इसके अंदर। ये बहुत ही बेसिक, बहुत ही आ, ऐसा चीज है जिसके बारे में हमने कई बार डिस्कशन कर लिया फ्रॉम चैप्टर 1 टू चैप्टर 3। हम तीसरे चैप्टर पे हैं और इस इस चीज के बारे में हमने कई बार डिस्कशन कर लिया है। तो इसको भी आप नोट कर सकते हो, स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने आगे कि इसके बाद हमें क्या देखना है। तो अब हम शुरू करते हैं अपने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। हमने देख लिया ह्यूमंस के अंदर भाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होने हैं, तीन इवेंट्स इसके अंदर होने हैं। गैमेटोजेनेसिस से कहानी स्टार्ट होगी। तो गैमेटोजेनेसिस की कहानी कुछ ऐसी है कि मेल बॉडी के अंदर मेल गैमेट को बनना है एंड फीमेल बॉडी के अंदर फीमेल गैमेट को बनना है। तो ये मेल बॉडी में मेल गैमेट बनेगा तो कैसे बनेगा, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। फीमेल बॉडी में अगर फीमेल गैमेट को बनना है तो वो कैसे बनेगा, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि अगर कोई शू फैक्ट्री है जहां पर जूते बनते हैं तो उस फैक्ट्री में कुछ तो ऐसा सेटअप होगा, कुछ ऐसे मशीन्स लगाए गए होंगे जिस मशीन से क्या होता है, जूते का कोई नीचे का पार्ट बन रहा है, किसी मशीन से ऊपर का पार्ट बन रहा है, एंड फाइनली उस सबको एक साथ जोड़ा जा रहा है, उसकी सिलाई की जा रही है, एंड फाइनली हमें एक शू मिल जा रहा है। तो सेम उसी तरीके से अगर ये मेल गैमेट बनना है तो कुछ तो एक सिस्टम होगा हमारे पास, कुछ तो एक ऐसे मशीनरीज वहां लगे होंगे, कुछ तो एक ऐसा मैकेनिज्म बना होगा, कोई तो ऐसा सिस्टम होगा। वही सिस्टम जो होता है उसे हम मेल रिप्रोडक्टिव नाम, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के नाम से जानते हैं। फीमेल्स के अंदर जो एक गैमेट बनना होता है उसको हम लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर डील करने वाले हैं। तो फिलहाल यहां पर जो पॉइंट है that is about the male reproductive system.
तो एक एक करके देखते हैं कि भाई मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर कहानी कहां कहां है और क्या क्या है। सबसे पहला पार्ट है दैट इज द टेस्टिस. सबसे पहले हमें देखने को मिलता है टेस्टिस। टेस्टिस की बात करें तो ये अकेला नहीं होता है, एक पेयर में मौजूद होता है, मतलब दो टेस्टिस हमें देखने को मिलते हैं। इस टेस्टिस के साथ हमें देखने को मिलते हैं एसेसरी डक्ट्स। एसेसरी डक्ट्स के बाद एसेसरी ग्लैंड्स हैं, एसेसरी ग्लैंड्स के बाद हमारे पास एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है, ठीक है। तो ये चार चीजें हैं हमारे पास, ये चारों मिल करके एक एक प्रॉपर मेल ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम को तैयार कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर जैसे हम जूते की फैक्ट्री की बात करें तो हो सकता है एक ऐसा जूता का फैक्ट्री है जिसमें शू लेसेस बन रहे हो, एक ऐसा मशीन है जहां शू लेसेस बन रहे हो, हो सकता है एक ऐसा दूसरा मशीन है जहां पर क्या हो रहा हो कि जूते के नीचे का जो सोल होता है वो बन रहा है, तीसरे जगह पर क्या हो रहा है कि जो उसके ऊपर का पार्ट बन रहा है, एंड चौथे जगह पर क्या हो रहा है कि इन सारी चीजों को एक साथ लाया जा रहा है एंड फाइनली एक जूता बन के तैयार हो रहा है। कुछ समझने के लिए वैसे ही कर सकते हैं कि टेस्टिस है, इसका कुछ अपना फंक्शन है, एसेसरी डक्ट इसका कुछ अपना फंक्शन है, एसेसरी ग्लैंड्स इसका कुछ अपना फंक्शन है, एंड एक्सटर्नल जेनाइटेलिया इसका कुछ अपना फंक्शन है, एंड ऑल टुगेदर ये मिलकर क्या कर रहे हैं, एक मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को तैयार कर रहे हैं, ठीक है। आ रही है चीजें समझने में? अब एक एक करके हम क्या करते हैं, इन सारे के बारे में देखते हैं, इन सभी के बारे में कि सबका क्या क्या फंक्शन है। तो जैसे ही हम आते हैं अपने सबसे पहले पे टेस्टिस के ऊपर, तो टेस्टिस की बात करें तो हमने देखा था कि दो होते हैं, एक पेयर में मौजूद है, ठीक है, अकेला ये नहीं होता है। इसकी बात करें तो ये स्क्रोटम नाम के एक पाउच में बना होता है। अगर हम किसी बॉडी में अगर इसको स्टडी करने जाए तो हमें पता चलता है अगर ये ह्यूमन बॉडी है तो ह्यूमन बॉडी के बाहर आउटसाइड द ह्यूमन बॉडी ये एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर में ये टेस्टिस मौजूद होते हैं। और ऐसा इसलिए हो रहा होता है क्योंकि ये स्क्रोटम बॉडी के बाहर लटकता हुआ एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर है जो इसको नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर से दो से ढाई डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर दे रहा होता है। क्या वही चीज लिखता है कि situated outside the abdominal cavity within a pouch called scrotum, ठीक है। फिर कह रहा है कि to maintain two to two point five degree Celsius lower than the normal internal body temperature. इस पाउच में होने से क्या होता है, टेस्टिस के पास जो बॉडी टेम्परेचर है that is two to two point five degree less होता है, ठीक है। दो से ढाई डिग्री टेम्परेचर कम होने के कारण क्या हो रहा होता है, जो स्पर्म का प्रोडक्शन होना है, जो स्पर्म का प्रोडक्शन होना है वो सही से हो पाता है, इसलिए ऐसा कहानी है। अगर इसके शेप की बात करें, टेस्टिस की अगर शेप की बात करें तो ओवल इन शेप है।
शॉर्ट में समझते जाएंगे हम चीजों को, कम समय में पूरे चैप्टर को कवर करना है। इसके अगर लेंथ की बात की जाए तो ये 4 से 5 सेंटीमीटर इसका लेंथ होता है। अगर इसके विड्थ की बात की जाए तो 2 से 3 सेंटीमीटर का इसका विड्थ होता है। अगेन टेस्टिस दो हैं, अगर ये टेस्टिस दो हैं, इसकी शेप की बात करें तो ओवल है। अगर इसके लेंथ की बात करें तो 4 से 5 सेंटीमीटर का है, विड्थ की बात करें तो 2 से 3 सेंटीमीटर का है। और ये एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम स्क्रोटम कहते हैं, उसमें मौजूद होता है और ये एब्डोमिनल कैविटी से बाहर लटकता हुआ एक स्ट्रक्चर है। और टेस्टिस यहां इसलिए मौजूद होता है क्योंकि यहां पर रहने से उसे 2 से 2.5 डिग्री टेम्परेचर कम मिलता है, लोअर, लोअर टेम्परेचर रहता है, जिसके कारण स्पर्म का जो प्रोडक्शन है वहां पे वो आसानी से हो रहा होता है। तो इसको भी आप नोट करेंगे, स्क्रीनशॉट निकालेंगे, फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट वाले पार्ट में, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं टेस्टिस के बारे में कुछ खास बात और जान लेते हैं कि एक टेस्टिस जो होता है, एक टेस्टिस के अंदर हमें करीब 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स हमें यहां देखने को मिलते हैं। अगर एक टेस्टिकुलर लोब्यूल की बात करें तो एक टेस्टिकुलर लोब्यूल में 1 से 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हमें देखने को मिलते हैं। इन सबको हम कलर चेंज करते हुए चलते हैं। एक टेस्टिस में, एक टेस्टिस की बात अगर हम करें तो इसके अंदर हमें 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स देखने को मिला। एक टेस्टिकुलर लोब्यूल की अगर हम बात करें तो इसके अंदर अगेन हमें 1 से 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स देखने को मिला। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स की बात करें तो इसके पास दो तरीके के सेल हैं, एक है सर्टोली सेल और एक है male germ cell. Sertoli cell की बात, आ, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मेल जर्म सेल की। तो ये मेल ये मेल जर्म सेल जो है ये स्पर्म बना रहे होते हैं और ये सर्टोली सेल जो है, ये सर्टोली सेल इसको नरिशमेंट प्रोवाइड करवा रहे होते हैं, ठीक है। ये मेल जर्म सेल क्या है, ये स्पर्म बना रहे होते हैं, सर्टोली सेल जो है वो इसको नरिशमेंट प्रोवाइड करवा रहे होते हैं, न्यूट्रिशन दे रहे होते हैं, ठीक है। साथ साथ एक और चीज यहां पर हमें देखने को मिलता है जिसे हम कहते हैं इंटरस्टिशियल सेल्स या फिर लेडिग सेल। ये एक ऐसे सेल होते हैं जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर मौजूद होते हैं, लिखता है प्रेजेंट आउटसाइड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, और इनका काम यह है कि ये एंड्रोजन बनाते हैं। अब एंड्रोजन क्या है, ये हमारे पास एक क्वेश्चन उठ जाता है कि ये एंड्रोजन क्या है। एक क्विक रिवीजन हम करते हैं कि एक टेस्टिस है, एक टेस्टिस के अंदर 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स हैं, एक टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर 1 से 3 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं। अगर इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स की बात करें तो इसके पास दो सेल्स हैं, एक को हम सर्टोली सेल के नाम से जान रहे हैं और दूसरा मेल जर्म सेल है। मेल जर्म सेल क्या कर रहा है, स्पर्म बना रहा है, और सर्टोली सेल क्या कर रहा है, ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवा रहा है। साथ साथ यहां पर एक और सेल जिसे हम लीडिक सेल या फिर इंटरस्टिशियल सेल के नाम से जान रहे हैं, ये क्या करता है, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाहर मौजूद है और ये एंड्रोजन बना रहा होता है। तो कुल मिला के हमारे पास तीन सेल आ गए, एक है ये, दूसरा सेल है ये और तीसरा सेल है ये। इसको एक काम करो, इसको नोट करो, इसका स्क्रीनशॉट निकालो जल्दी से, फिर हम चलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है।
एंड्रोजन क्या था, ये हमारे पास एक क्वेश्चन आया था कि भाई व्हाट इज एंड्रोजन, ठीक है। तो एंड्रोजन की बात करें तो ये एक तरीके का टेस्टिकुलर हार्मोन्स हैं। एंड्रोजन टेस्टिकुलर हार्मोन नहीं लिखा है, हार्मोन्स लिखा है, ठीक है। इसके कहने का मतलब ये है कि ये जो हार्मोन्स हैं इसके अंदर बहुत सारे, ये जो हार्मोन्स का ये जो मिक्सचर होता है, फॉर एग्जांपल इसके अंदर टेस्टोस्टेरोन देखने को मिलता है, इसके अंदर एंड्रोस्ट एंड्रोस्टेनोइडोन देखने को मिलता है, फिर है डी एच ई ए, ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। अगर इसकी बात करें तो ये सीधा सीधा इसको ब्लड के अंदर रिलीज किया जाता है, ठीक है। फिर अगर बात करें तो एक तरीके का स्टेरॉइड हार्मोन है जो कि मेल के अंदर सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स जितने भी होते हैं उसको ये कंट्रोल कर रहा होता है। फॉर एग्जांपल एक इंसान के अंदर, एक ह्यूमंस के अंदर दाढ़ी का आना, मूंछ का आना, इनके आवाज का भारी होना, मतलब एक मेल के अंदर जो सेक्सुअल कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं उसमें इनका बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। तो इसको भी आप करेंगे नोट, इसका भी निकाल सकते हैं आप स्क्रीनशॉट। फिर हम अपने चलेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट में कि भाई एंड्रोजन के बाद हमें क्या देखना है, ठीक है। तो एंड्रोजन की बात करें, एक बार और क्विक रिवीजन कर लो कि टेस्टिकुलर हार्मोन्स है और ये कैसे हार्मोन्स हैं जिनके अंदर बहुत कुछ देखने को मिलता है। ये सीधा सीधा ब्लड में इनको रिलीज किया जाता है, ठीक है। यहां पर लिखता है कि रिलीज इनटू दी ब्लड, मतलब यहां पर ऐसे ही स्टेटमेंट आपको मिलेंगे इस लेक्चर में जो आपके सीधे सीधे क्वेश्चन बन जाते हैं। तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि एंड्रोजन कहां रिलीज किया जाता है, तो रिलीज इनटू द ब्लड. फिर इसके बात करें तो एक तरीके का स्टेरॉइड हार्मोन है जो कि responsible for male sexual characteristics, ठीक है। आगे बढ़े हम, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि सर आगे हमें क्या देखना है। अब हम आ चुके हैं अपने एसेसरी डक्ट के ऊपर। एसेसरी डक्ट कहने का मतलब यह है कि यहां पर जो हमने देखा था मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में टेस्टिस को किया हमने कंप्लीट, अब हम देखेंगे एसेसरी डक्ट्स के बारे में कि यहां पर हमें क्या देखना है, ठीक है। एसेसरी डक्ट की बात करें तो it includes rete testis, vasa efferentia है यहां पे, इसके बाद एपिडिडमिस आ रहा है, वॉस डिफरेंस है, इजैकुलेटरी डक्ट है, यूरेथ्रा है, यूरेथ्रल मीटस है जो ओपनिंग होता है पेनिस का, ठीक है। अगर हम इसको सीक्वेंस में याद कर लें तो ये हो जाएगा path of sperm through path of sperm through the male body. कहने का मतलब है कि जब स्पर्म टेस्टिस में बन जाता है, अब टेस्टिस में बन जाता है और टेस्टिस में स्पर्म को बनने के बाद जरूरत है कि उसको बॉडी से बाहर करना है। बॉडी से बाहर इसलिए करना है क्योंकि हमें उसे फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में भेजना है, क्योंकि वहां पे फर्टिलाइजेशन हो सके। तो इस केस में ये जो स्पर्म है वहां टेस्टिस से निकल करके आता है रीटेस्टिस में। रीटेस्टिस के बाद ये जो है ये जा रहा होता है सर ये वासा इफ्रेंशिया में।
इसके बाद epididymis, vas deferens, ejaculatory duct, urethra, urethral meatus, जिसे हम opening of, opening of penis कहते हैं। अगर ये चीज को हमने सीक्वेंस में याद कर लिया तो एक्चुअली ये और कुछ नहीं बल्कि ये वो पाथ है जिस पाथ को स्पर्म फॉलो करके मेल बॉडी से बाहर निकलता है। ठीक है, तो ये रहे कुछ एसेसरी डक्ट, और ये एसेसरी डक्ट कुछ और नहीं है, ये ये पाथ है। ठीक है, ये वो रास्ता है जिस रास्ते के थ्रू स्पर्म जो है वो मेल बॉडी से बाहर निकलना होता है जिसे। तो इसको भी आप नोट कर लेंगे, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम चलेंगे अपने इसके नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या देखना है, तो अब हम डिस्कस करेंगे अबाउट सम एसेसरी ग्लैंड्स। ठीक है, तीसरे पार्ट पे आ गए, तीसरी चीज पे एसेसरी ग्लैंड्स के बारे में। एसेसरी ग्लैंड की बात करें तो हमें तीन ग्लैंड्स देखने को मिलते हैं। Number one is seminal vesicle, number two is prostate gland and number three is bulbourethral gland. ठीक है, एक एक करके देखते हैं इनके बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं सेमिनल वेसिकल के बारे में। सेमिनल वेसिकल की बात करें तो पेयर्ड होता है, मतलब दो होंगे, पेयर है, ट्यूबुलर है and coiled gland, pair tubular coiled gland, याद हो गया। इसके बारे में बात करें तो it contains fructose, citric acid, inositol and prostaglandins, ये सारी चीजें इसमें मौजूद होती हैं। ठीक है, तो ये रहा सेमिनल वेसिकल। मतलब इसने क्या किया, इसने कुछ अपना कंट्रीब्यूशन दे दिया, जो भी ये दे सकता था इसने दे दिया। इसके बाद आता है प्रोस्टेट ग्लैंड, ये दूसरा ग्लैंड मौजूद है। इस दूसरे ग्लैंड की बात करें तो ये चेस्टनट शेप का होता है, चेस्टनट शेप ग्लैंड है। अगर इसकी बात करें तो ये collection of 30 to 40 tubulo alveolar glands है। इसके बाद लिखता है कि contributes an alkaline component to the semen. अब यहां पर एक नया वर्ड देखने को मिल रहा है, नया वर्ड क्या आ गया हमारे सामने, that is the semen. Semen क्या है इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल ये सीमेन में कैसा करता है, अल्कलाइन कंपोनेंट ये रिलीज करवा रहा होता है। ठीक है, इस, इसके बाद ये कहता है कि it provides a characteristic odour to the seminal fluid. एक अलग तरीके का स्मेल, एक कैरेक्टरिस्टिक ऑर्डर जो है वो इस सेमिनल फ्लूइड को प्रोवाइड करवाता है। फिर कहता है यहाँ पे कि secretes citrate ion, calcium, phosphate ions and profibrinolysin, ये सारी चीजें ये सिक्रेट करता है। तीसरा ग्लैंड हमारे पास है बल्बोयूरेथ्रल। बल्बोयूरेथ्रल की बात करें तो इसे हम लोग कॉपर्स ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं। ये दो होते हैं, पी शेप्ड स्ट्रक्चर है इसका। ये एक विस्कस म्यूकस सिक्रीट करता है जो कि ल्यूब्रिकेंट के काम आ रहा होता है। तो ये तीन ग्लैंड्स हैं हमारे पास मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, जो क्या करते हैं, जो करते हैं कि जो मेल के अंदर जो रिप्रोडक्शन होना है, जो स्पर्म बनना है, सीमेन जो बन रहा है, उसमें ये अपना अपना कुछ रोल्स दे रहे होते हैं। तो इसको हम नोट करेंगे, इसका भी स्क्रीनशॉट निकालेंगे, फिर हम चलते हैं आगे नेक्स्ट पार्ट में कि वहां हमें क्या देखना है।
अब हम आ जाते हैं अपने चौथे part, that is the external genitalia के पास। तो इसकी बात करें तो ये कॉपुलेटरी ऑर्गन है एक मैन का, सिलेंड्रिकल इन शेप है, कैरेक्टरिस्टिक है कि इरेक्टाइल मसल्स का बना होता है। समय आने पे जब हार्मोन्स अपने पीक पे होते हैं तो ये क्या होता है, इरेक्शन इसमें हो रहा होता है। ये पेंडुलस ऑर्गन है। अगर इसके स्किन के इसके ऊपर एक स्किन का कवरिंग होता है जिसे हम लोग फोर स्किन के नाम से जानते हैं। इसकी बात करें तो हैव इनलार्ज टिप, और उस इनलार्ज टिप को हम लोग ग्लांस पेनिस के नाम से जानते हैं। अगर इसके स्ट्रक्चर को अगर हम बनाने की कोशिश करें तो कुछ इस तरीके का इसका एक, एक रफ डायग्राम अगर हम बनाने की कोशिश करें तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर इसका बन करके आता है। इस रफ स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ये जो हमें इसके ऊपर एक स्किन का लेयर देखने को मिलता है, ये स्किन का लेयर है, इसे ही हम लोग फोर स्किन के नाम से जानते हैं। और इसके बाद ये जो ये वाला पोर्शन जो हमें दिख रहा है इसे हम लोग ग्लांस पेनिस के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसको भी हम नोट करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट निकालेंगे, फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। अब हम इसके बाद कुछ टर्म्स है उसको डिस्कस कर लेते हैं। That is about the ejaculatory duct. Ejaculatory duct और कुछ नहीं, जब ये वॉस डिफरेंस और डक्ट ऑफ सेमिनल वेसिकल यहां पर मिलते हैं तो ये बना रहे होते हैं इजैकुलेटरी डक्ट। ठीक है, सीमेन जो हमारे पास अभी वर्ड आया था थोड़ी देर पहले, that is what is semen. तो सीमेन की अगर हम बात करें तो ये कुछ और नहीं बल्कि हमारा जो स्पर्म है और ये जो सेमिनल फ्लूइड है इसके मिक्सचर को हमने सीमेन कह दिया था। अब ये सेमिनल फ्लूइड क्या है, तो secretion of seminiferous tubules, seminal vesicle, prostate gland और बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। तो ये जितने भी ग्लैंड्स थे इनका जो सिक्रेशन है और स्पर्म ये आपस में जब मिलते हैं तो और ये तो सीमेन बना रहे होते हैं। ठीक है, आगे चले। अगर सीमेन इजेक्शन की बात करें कि एक बार में कितना सीमेन बॉडी से बाहर आता है, तो अगर इसको अगर हम नापे तो that is 2.5 to 5 ml। अगर इसको नंबर्स में काउंट किया जाए तो ये ढाई दो सौ से तीन सौ मिलियन होते हैं एक बार में। ठीक है, तो इसको भी आप नोट करेंगे, कुछ डेटा है, इसको भी क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि बताओ, दो चार ऑप्शन दे देगा, 200 से 300 मिलियन दे देगा, 300 से 500 मिलियन दे देगा, और इस तरीके से चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे आपको, फिर आपको टिक लगाना है, तो आपका ये जो, ये जो नंबर है ये हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो इसको भी आप नोट कर लेंगे। फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ। ठीक है, अब हम आ चुके हैं अपने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की तरफ। तो हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को कंप्लीट किया, अब हमारे पास है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो हमारे पास सबसे पहले देखने को मिलता है ओवरी। ओवरी के बाद है हमारे पास एसेसरी डक्ट्स। एसेसरी डक्ट की बात करें तो एसेसरी डक्ट में सबसे पहले ओवी डक्ट हमें देखने को मिलेगा। ओवी डक्ट के बाद हमारे पास यूटेरस है, यूटेरस के बाद हमारे पास सर्विक्स है, सर्विक्स के बाद हमारे पास विजाइना है। ठीक है, इसके बाद हमारे पास है एक्सटर्नल जेनाइटेलिया और उसके बाद है एक मैमरी ग्लैंड। तो ये चार चीजें मिलकर के बना रहे होते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ओवरी का अपना ही कुछ फंक्शन है और बहुत ही बेहतरीन फंक्शन है। हम देखेंगे कि ओवरी में क्या फंक्शन होता है, क्या क्या काम करता है वो। ओविडक्ट जिसका दूसरा नाम फैलोपियन ट्यूब है, इसका भी एक अपना ही फंक्शन है, बड़ा मजेदार फंक्शन है। यूटेरस की बात करें तो यूटेरस है, सर्विक्स है, वेजाइना है, सबका अपना अपना फंक्शन, एक्सटर्नल जेनाइटेलिया वहां पर मौजूद है। मैमरी ग्लैंड है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, जस्ट because ये वो स्ट्रक्चर है, ये वो ऑर्गन है, ये वो ग्लैंड्स हैं, ऑर्गन ये वो ग्लैंड्स हैं जो क्या करते हैं, मिल्क का प्रोडक्शन करते हैं, जिससे एक बच्चे का पेट भरा जाता है। तो इसको आप नोट कर लो जल्दी से, फिर हम चलते हैं एक एक करके देखेंगे कि ओवरी क्या है, फिर एसेसरी डक्ट, इन सब के बारे में हम लोग डिस्कशन अभी करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम आ चुके हैं अपने ओवरी वाले पार्ट पे, ठीक है। ओवरी की अगर हम बात करें तो ये connected to pelvic wall uterus by ligament. इसको देखने में कहां से जुड़ा है तो pelvic wall uterus by ligament. ये किडनी के पास मौजूद होता है। अगर इसके शेप एंड साइज की बात करें तो ये स्मॉल है, आलमंड लाइक फ्लैटेंड बॉडीज है। दो से चार सेंटीमीटर ये इसका लेंथ होता है, काफी छोटा है, दो से चार सेंटीमीटर, बहुत छोटा सा स्ट्रक्चर है। इसका काम क्या है कि ये प्रोड्यूस करता है ओवा को और फीमेल सेक्स हार्मोन्स को रिलीज करता है। दो चीजें हैं यहाँ पे, हम दोनों को यहाँ पर अलग कलर से अंडरलाइन कर लेते हैं, ठीक है। अलग कलर से इसको हम अंडरलाइन कर लेते हैं। यहां पर इसको हम करेंगे इरेज, अलग कलर से। एक ओवा है, एक सेक्स हार्मोन्स है, तो ये दो चीज का प्रोडक्शन करता है। इसे कवरिंग की बात करें तो इसका कवरिंग थिन एपिथेलियम से बना होता है एंड ओवेरियन स्ट्रोमा की बात करें तो एक है मेड्यूला और दूसरा है कॉर्टेक्स, ठीक है। तो ये रहा ओवरी के बारे में कुछ लाइंस। That is, ये क्या जुड़ा है, connected to pelvic wall of uterus by ligament. ये किडनीज के पास मौजूद होता है, स्मॉल स्ट्रक्चर है, आलमंड शेप का है, साइज इतना छोटा है कि दो से चार सेंटीमीटर इसका लेंथ होता है। ये ओवा का प्रोडक्शन करवा रहा होता है और साथ साथ सेक्स हार्मोन्स जो फीमेल सेक्स हार्मोन्स है उसका प्रोडक्शन करवाता है। थिन एपिथेलियम की कवरिंग है इसके ऊपर और इसके स्ट्रोमा की बात करें तो एक मेड्यूला है और दूसरा कॉर्टेक्स है। इसको आप नोट करेंगे, इसका आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, फिर हम चलेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपने एक एक करके। अब हम आ रहे हैं अपने एसेसरी डक्ट्स के ऊपर, जिसमें सबसे पहला था हमारा ओविडक्ट। ओविडक्ट जिसका दूसरा नाम फैलोपियन ट्यूब भी था, ये कुछ और नहीं, एक इस तरीके से ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है। ये इस तरीके से ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है जिसकी लेंथ की बात करें तो दस से बारह सेंटीमीटर का ये लेंथ है।
ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बता दिया, 10 से 12 सेंटीमीटर की लेंथ है। इसके तीन पार्ट्स हैं। नंबर वन की बात करें तो number one is infundibulum, number two is isthmus and number three is ampulla. ये इसके कुछ पार्ट्स होते हैं। मतलब इन्फंडिबुलम की बात करें तो हैव फिंगर लाइक प्रोजेक्शन जिसका नाम फिम्ब्री है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ड्रॉ कर लेते हैं। तो इस तरीके से इसके ऊपर कुछ लगा होता है जिसे हम लोग फिम्ब्री के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका काम है कि ये ओवम का कलेक्शन करता है और ये कैसे करता है इसको हम एक डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। तो डायग्राम से हम कैसे समझेंगे, तो यहां पर क्या होता है कि इस तरीके से ओवरी मौजूद होता है, ठीक है। ये हो सकता है ओवरी। यहां पर क्या किया गया, ओवा को डिस्चार्ज किया गया। ये क्या है, ओवा, ठीक है। अब ये जो फिम्ब्री है इसको कलेक्ट करता है। इसके बाद ये चीज यहां से फिम्ब्री जुड़ा है, फिम्ब्री तो ये वाला पार्ट जो है दैट इज द इन्फंडिबुलम, ठीक है। इसके बाद आता है यहां पर इस्थमस एम्प्यूला, ठीक है। तो ये रहा कुछ ओविडक्ट, पाइप लाइक स्ट्रक्चर है। इसका काम क्या है, यहां से ये निकलता है इस तरीके से, इस रास्ते, इस रास्ते, इस रास्ते ये ओवम चलता चला जाता है और इधर से ये बाहर हो जाता है। तो इसको आप करेंगे नोट, इसका आप निकाल सकते हैं स्क्रीनशॉट। यहां पर ये डायग्राम इरेज हो गया है तो इसको आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं, इसको आप ड्रॉ भी कर सकते हैं। फिर हम चलेंगे अपने दूसरे एसेसरी डक्ट की तरफ, ओके। तो फिर चलते हैं आगे और देखते हैं कि इसके बाद हमें क्या देखना है। तो ये कहानी हो गई हमारी और हाँ, इस कहानी के बाद हम आ पहुंचे अपने यूटेरस के तरफ। ये यूटेरस बहुत ही स्पेशल चीज है, इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है हमारे बॉडी में, मतलब फीमेल्स के बॉडी में। That is this is the womb. कहने का मतलब है कि जो फीटस का डेवलपमेंट है वो इसी जगह पर होना है। फर्टिलाइजेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन होने के बाद जो जाइगोट है वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है, एक से दो सेल, दो से चार सेल, और फिर यही वो जगह है यूटेरस जहां पर फीटस का डेवलपमेंट हो रहा होता है। तो इसलिए हम समझ सकते हैं कि ये कितना ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। अगर इसके शेप की बात करें तो इन्वर्टेड पियर शेप का ये स्ट्रक्चर होता है। अगर इसके वॉल की बात करें तो ये तीन वॉल्स के बने होते हैं। आउटर वॉल जिसको हम लोग पेरीमेट्रियम के नाम से जानते हैं, मिडिल वॉल जिसे हम लोग मायोमेट्रियम के नाम से जानते हैं, एंड इनर वॉल जिसे हम लोग इंडोमेट्रियम के नाम से जानते हैं, ठीक है। इस इनर वॉल की बात यह है, इनर वॉल की खास बात यह है कि ये ही वो जगह है जहां पर इंप्लांटेशन होना है, और ये वैसे वॉल्स हैं जो मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान चेंजेस में जाते हैं। मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान इसका जो वॉल है वो धीरे-धीरे डिग्रेड होता है, फिर नए वॉल्स बनते हैं। तो ये सारी चीजें हैं इसके बारे में।
मतलब यूटेरस वो जगह है जहां पर एक फीटस का डेवलपमेंट होना है। पॉइंट नंबर वन हमेशा याद रखेंगे हम। दूसरे, इसका अगर शेप के बारे में कभी हमसे पूछ लिया जाए, शेप के बारे में हमसे पूछ लिया जाए, अगर पूछ लिया जाता है, वैसे नहीं पूछना चाहिए उसको अगर, लेकिन फिर भी पूछ लेता है तो ये पियर्ड शेप का, इन्वर्टेड पियर्ड शेप का है ये। इसके तीन वॉल्स है, वॉल से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो जो आउटर वॉल है उसके हमने पेरीमेट्रियम का नाम दे दिया, जो मिडिल वॉल है उसे हमने मायोमेट्रियम का नाम दे दिया, और जो इनर वॉल है इसे हमने इंडोमेट्रियम का नाम दे दिया। इंडोमेट्रियम की खास बात है क्योंकि ये इंडोमेट्रियम यहीं पे इंप्लांटेशन होना है, और यही इंप्लांटेशन होना है इंडोमेट्रियम में, और फिर फीटस का यहां पर डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाता है। अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है तो उस दौरान क्या होता है, ये जो वॉल है, ये इंडोमेट्रियम की जो लाइनिंग है, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान चेंजेस में जाते हैं। कैसे चेंजेस? तो इसके वॉल जो हैं वो धीरे धीरे डिग्रेड होते हैं, ये चीज हम मेंस्ट्रुअल साइकिल में देखेंगे आगे। तो फिलहाल फिलहाल इसको नोट करो, इसका स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम चलते हैं आगे कि आफ्टर यूटेरस हमें क्या देखना है। तो इस कहानी के बाद हम आप पहुंचे हैं अपने सर्विक्स के ऊपर। सर्विक्स की बात की जाए तो सर्विक्स की बात की जाए तो कैनाल टाइप स्ट्रक्चर है, कैनाल टाइप स्ट्रक्चर है लाइक दिस, ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर है। फिर इसमें लिखता है कि formed of the most powerful sphincter muscle in the body. तो इनसे सवाल यहां से यह पूछा जा सकता है कि ये किस चीज से बना है, तो ये स्फिंक्टर मसल्स का बना है, और ये ऐसे स्फिंक्टर मसल, स्फिंक्टर मसल्स हैं जो कि सबसे ज्यादा पावरफुल है। मोस्ट पावरफुल स्फिंक्टर मसल्स का ये बना है जो हमारे बॉडी में मौजूद होते हैं, उससे ये क्या है, सर्विक्स बना हुआ है। इसके बाद है वेजाइना। सर्विक्स और वेजाइना दो ऐसे अलग अलग स्ट्रक्चर हैं, लेकिन चूंकि ये दूसरे से एक दूसरे से ये क्लोज होते हैं तो कई बार कंफ्यूजन क्रिएट होता है। तो वेजाइना की बात करें तो ये ओपनिंग है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट का, साढ़े आठ सेंटीमीटर का इसका लेंथ है, एवरेज लेंथ की बात करें तो, ठीक है, साढ़े आठ सेंटीमीटर है। Vaginal orifice is covered partially by a membrane diaphragm called hymen. दो चीजें हैं, एक है जिसमें जो स्फिंक्टर मसल्स का बना है और दूसरे पे हमें हाइमेन देखने को मिलता है। तो कभी भी हाइमेन की अगर बात आ जाए तो हम वेजाइना के पास चले जाएंगे और स्फिंक्टर मसल्स की बात आ जाए तो हम सर्विक्स के पास चले जाएंगे। कंफ्यूज नहीं होना कि स्फिंक्टर मसल्स, ऐसा नहीं बोलना कि वेजाइना जो है वो स्फिंक्टर मसल्स का बना है और जो ओपनिंग है ये हाइमेन का जो ये लेयर है ये सर्विक्स पे लगा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो वेजाइनल ओरिफिस जो है वो पार्शियली कवर्ड होता है एक मेम्ब्रेन से, ठीक है, जिस मेम्ब्रेन डायफ्राम है जिसको हम लोग हाइमेन के नाम से जानते हैं। जरूरत पड़े तो इसको स्पेशल कलर से हमने इस तरीके से मार्क कर दिया, आप इसको नोट कर सकते हैं। और ये जो सर्विक्स है और ये वेजाइना है, जब इन दोनों को हम साथ मिलाते हैं तो इसे हम लोग बर्थ कैनाल के नाम से जानते हैं। काफी आसान, याद रखने में बहुत ज्यादा आसान। साथ में जब हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे तो ये चैप्टर ऐसे भी हमारा पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए इसका स्क्रीनशॉट निकाल लो, इसको नोट कर सकते हो, वीडियो को पॉज करके नोट भी कर सकते हो। फिर हम चलते हैं अपने आगे वाले पार्ट पे।
तो आगे हमसे क्या पूछा गया है सर, आ, क्या हमें देखना है? तो सर आगे हमें देखना है एक्सटर्नल जेनाइटेलिया के बारे में। इसकी बात करें तो मोनास प्यूबिस है, लेबिया मेजोरा है, लेबिया माइनोरा है, हाइमेन है एंड क्लाइटोरिस है। ये सारी चीजें मिलकर के एक्सटर्नल जेनाइटेलिया बना रही होती हैं। इसके बाद एक स्टेटमेंट यहां पर लिखता है, स्टेटमेंट यह लिखता है कि ये जो एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, आर कलेक्टिवली कॉल्ड वल्वा, ठीक है। मतलब ये सारे जो हैं इसको ऑल टुगेदर हम लोग वल्वा के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, एक मोनास प्यूबिस है, लेबिया मेजोरा है, लेबिया माइनोरा है, हाइमेन है एंड क्लाइटोरिस है। इसको हम नोट कर लेंगे, इसको ध्यान में रखेंगे। बहुत ही कम चीज है, पांच चीज तो है, याद हो जाएगा। मोन्स प्यूबिस है, लेबिया मेजोरा है, लेबिया माइनोरा है, हाइमेन है एंड क्लाइटोरिस है। तो ये पांच है और ये पांचों को एक साथ ये जो एक्सटर्नल जेनाइटेलिया है इनको कलेक्टिवली हम लोग वल्वा के नाम से जानते हैं, ठीक है। नोट दिस, स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हो। फिर हम चलते हैं आगे। आगे हमारे पास है मैमरी ग्लैंड। मैमरी ग्लैंड के बारे में हमें जानना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि मैमरी ग्लैंड एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके मदद से एक न्यू बॉर्न बेबी के पेट को भरा जाता है, उसको खिलाया पिलाया दरी से जाता है। तो मैमरी ग्लैंड की बात करें तो इसके अंदर glandular tissue, fibrous tissue, fatty acid मौजूद होते हैं। फैटी टिश्यू जिसको एडिपोज टिश्यू भी हम कहते हैं, वो यहां मौजूद होते हैं, ठीक है। एक, दो और तीन चीजें यहां मौजूद होती ही होती हैं। अब हमें देखना है कि ग्लैंडुलर टिश्यू की अगर हम बात कर रहे हैं तो इस ग्लैंडुलर टिश्यू के अंदर हमें 15 से 20 मैमरी लोब्स देखने को मिलते हैं। याद रख लेना है इस चीज को, कितने देखने को मिलते हैं, तो एक ग्लैंडुलर टिश्यू के अंदर हमें 15 से 20 मैमरी लोब्स देखने को मिलते हैं। इनके पास क्या होता है, एल्वियोलाई होता है, और इन एल्वियोलाई का काम क्या है, ये मिल्क का सिक्रेशन करवा रहे होते हैं, ठीक है। ये मिल्क फिर क्या करता है, ये जो मिल्क बन गया है, फिर हम यहां से अगर हम यहां तक की बात करें तो पाथ ऑफ मिल्क हम इसको कह सकते हैं, पाथ ऑफ मिल्क हम इसे कह सकते हैं, ठीक है। यहां पर क्या है कि ये मिल्क जो है ये मेमोरी ट्यूब्यूल्स में आएगा, इसके बाद ये मेमोरी डक्ट में आएगा, एम्प्यूला में आएगा, फिर लैक्टिफेरस डक्ट में आएगा, एंड then nipple के थ्रू ये क्या होगा, बाहर आ जाएगा। तो अगर मेमोरी ग्लैंड की बात करें तो ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसके मदद से क्या होता है, न्यू बॉर्न बेबी को, न्यू बॉर्न बेबी को फीड किया जाता है, ठीक है, न्यू बॉर्न बेबी को फीड किया जाता है। ये glandular tissue, fibrous tissue, fatty और एडिपोज टिश्यू से बना होता है। ग्लैंडुलर टिश्यू की बात करें तो इसमें 15 से 20 हमें मैमरी लोब्स देखने को मिल जाएंगे। इसके पास एल्वियोलाइज होते हैं जहां मिल्क का सिक्रेशन हो रहा होता है।
मिल्क के अगर पाथ की बात करें तो मेमोरी ट्यूब्यूल्स में आएंगे, उसके बाद हमें देखने को मिलेगा मेमोरी डक्ट, एम्प्यूला है, लैक्टिफेरस डक्ट है एंड फाइनली निप्पल है, इसके बाद आउट ऑफ द बॉडी। तो इस तरीके से ये मिल्क जो है वो बॉडी से बाहर आता है। इसको भी आप नोट कर सकते हैं, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम चलेंगे अपने नेक्स्ट, इसके आगे हमें क्या देखना है। तो इस mind map में अब हम आ पहुंचे हैं अपने दूसरे पार्ट की तरफ, जहां पर हमें देखना है अबाउट द गैमेटोजेनेसिस। ठीक है, गैमेटोजेनेसिस की बात करें तो हम जान रहे हैं कुछ और नहीं बल्कि एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस में क्या हो रहा है, गैमेट्स का फॉर्मेशन हो रहा है। ठीक है, एक है स्पर्मेटोजेनेसिस एंड दूसरा है oogenesis। स्पर्मेटोजेनेसिस की बात करें तो ये मेल गैमेट का बनना है, मतलब स्पर्म का प्रोडक्शन होना है यहाँ पे। इसमें बोले तो यहाँ पर फीमेल गैमेट्स को बनना है, मतलब ओवम का प्रोडक्शन होना है यहाँ पे। वेरी क्लियर, बहुत ही simple, note this, screenshot this, फिर हम आगे चलते हैं। स्पर्मेटोजेनेसिस पे आ जाते हैं हम सबसे पहले। तो ये स्पर्मेटोगोनिया है, ये स्पर्मेटोगोनिया जो है this is a diploid structure, diploid है, ये टू एन लिखा है। यहां पर वो स्पर्मेटोजेनेसिस एंड बन गया यहां पर स्पर्म जो कि है हैप्लॉइड। तो कहने का मतलब है कि यहां पर किस तरीके का सेल डिवीजन हुआ होगा, तो यहां पर बेशक है कि रिडक्शनल डिवीजन यहां पर देखने को मिला होगा, मतलब कि यहां पर मियोसिस हुआ होगा। ठीक है, अब देखते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस की बात करें तो ये प्यूबर्टी पे स्टार्ट होता है, at the age of puberty ये स्टार्ट होता है। स्पर्मेटोजेनेसिस किसमें होना है, तो ये मेल बॉडी में होना है। कभी भी स्पर्मेटोजेनेसिस फीमेल बॉडी में नहीं हो सकता है, कॉमन सी चीज है, क्योंकि स्पर्म मेल बॉडी का चीज है तो मेल बॉडी में बनेगा। प्यूबर्टी में समय शुरू होता है, कहने का मतलब है कि ये 14 साल के आसपास से शुरू होता है, 13 से 14 साल के पास ये स्टार्ट होता है। इसकी कहानी यहां पर है कि जब जीएनआरएच इंक्रीज होता है तब एंटेरियर पिट्यूटरी में दो चीजें, ल्यूनेटाइजिंग हार्मोन और follicular stimulating hormone LH and FSH अपने अपने फंक्शन, अपने अपने एक्शन में आते हैं। एलएच की बात करें तो ये लीडिक सेल पर इफेक्ट करता है और एफएसएच की बात करें तो ये सर्टोली सेल पे। एलएच जो है वो एंड्रोजन एंड्रोजन पर काम करना शुरू करता है, फिर यहां से एंड्रोजन निकलते हैं, सर्टोली सेल अपने कुछ फैक्टर्स लेके निकलते हैं और ये सारे के सारे मिलकर क्या करते हैं, और स्पर्मेटोजेनेसिस को स्टिमुलेट करवा रहे होते हैं। मतलब कि अब तो स्पर्मेटोजेनेसिस करवा ही देना है। ठीक है, तो इस चीज को भी आप नोट कर सकते हैं। फिर हम चलेंगे अपने आगे, हमें इसके बाद स्पर्मेटोजेनेसिस में किस तरीके से फाइनली अब स्पर्म्स बन रहे हैं। ठीक है, तो इसके बाद स्पर्मेटोजेनेसिस में कहानी यहां पर आ जाती है कि स्पर्मेटोगोनिया जो टू एन था इसमें हुआ माइटोसिस। फर्स्ट ऑफ ऑल हुआ माइटोसिस। माइटोसिस होने से क्या बना, यहां पर नंबर टू पे बन गया प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट। ठीक है, हम कलर ही चेंज करते चलते हैं, कलर चेंज करते चलते हैं, इससे क्या हुआ कि हमें चीजें ज्यादा समझ में आएंगी। ठीक है, <clears throat> सबसे पहले क्या था यहां पर, स्पर्मेटोगोनिया। ठीक है, स्पर्मेटोगोनिया में हमें देखने को मिला क्या, तो स्पर्मेटोगोनिया में हमें देखने को मिला माइटोसिस।
माइटोसिस होने से क्या हुआ, यहां पर, यहां पर बना प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो कि टू एन था, क्योंकि माइटोसिस हुआ तो टू एन का टू एन ही रहना है। फिर यहां पर हो रहा है मियोसिस फर्स्ट, ठीक है। अगर हम यहां पर देखें, थोड़ा सा इस पे पेन आ चुका है, तो यहां पर हम देखें हमें दिख जाएगा that is the meiosis first, यहां पे हमें देखने को मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि यहां पर मियोसिस हुआ तो अब इस टू एन को क्या है, एन में बदलना पड़ेगा। तो अब जो स्ट्रक्चर हमें देखने को मिला that is the secondary spermatocyte, ये कैसा था, ये एन था। अब यहां पर फिर से हो गया मियोसिस टू। मियोसिस टू होने से यहां पर क्या हुआ, चार स्पर्मेटिड हमें मिल गए, ठीक है। चार स्पर्मेटिड के बाद यहां पर क्या हुआ, स्पर्मिएशन हुआ। यहां पर क्या हुआ, स्पर्मिएशन हुआ, ठीक है। सॉरी, यहां पर हुआ spermiogenesis, spermiation, I am so sorry for this. यहां पर चार स्पर्मेटिड थे, यहां पर हुआ स्पर्मियोजेनेसिस, और स्पर्मियोजेनेसिस के बाद यहां पर बने चार स्पर्म जो कि हैप्लॉइड थे, यहां पर हम इसे स्पर्मेटोजोआ भी कह रहे हैं, ठीक है। यहां पर कह रहा है कि after spermiogenesis sperm head gets embedded into Sertoli cell. याद करो थोड़ी देर पहले जब हमने, शायद हो सकता है कि हमने, अ, बीस मिनट पहले ये चीज डिस्कस किया होगा कि सर्टोली सेल जो है ये न्यूट्रिशन देना है। तो अब क्या करते हैं, जो स्पर्म जो है ये सर्टोली सेल अगर है, ये अगर सर्टोली सेल है तो ये स्पर्म क्या करते हैं उसके तरफ हेड कर लेते हैं। ये स्पर्म जो है वो उसके तरफ हेड कर लेते हैं। एंड ये क्या है, यहां से ले रहे होते हैं क्या, तो न्यूट्रिशन, ये यहां से ले रहे होते हैं न्यूट्रिशन, ठीक है। फिर लिखता है कि स्पर्मिएशन क्या है, release of sperm from seminiferous tubules. तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से स्पर्म का निकलना is known as, is known as, is known as spermiation, ठीक है। तो इसको भी आप क्या करेंगे, नोट कर सकते हैं, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फिर हम चलेंगे आगे। तो इसके बाद हमें देखना है अबाउट ऊजेनेसिस। अब ये जो कहानी है that is about the females. ये केस मेल में नहीं होगा, मेल में ये कतई नहीं होगा। इसकी बात करें तो एम्ब्रायोनिक स्टेज में ही इसकी कहानी शुरू हो जाती है। उस दौरान क्या होता है, हर ओवरी में करीब करीब दो मिलियन ऊगोनिया जो है वो बन के तैयार हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद जब प्यूबर्टी, मतलब वही लिखता है कि जब फीटल लाइफ है तो ऊजेनेसिस यहां पे हुआ। यहां पर देखना लिखा हुआ है बहुत अच्छे से टू एन, मियोटिक डिवीजन होता है, फिर बनता है primary oocyte, this is also two N. समय आने पे जब यहां पर मियोसिस फर्स्ट होता है, कंप्लीटेड प्रायर ओव्यूलेशन, तो यहां पर पहला एक N polar, first polar body बनता है और फिर यहां पर एक सेकेंडरी oocyte बन रहा होता है विच इज ऑल्सो हैप्लॉइड, ठीक है। प्यूबर्टी आ चुका है। यहां पर दिख रहा है हमें कि अब यहां पर होना है सेकेंड मियोसिस, मियोसिस टू।
इस दौरान क्या होगा, मियोसिस टू इसमें होता है, तो इससे एक जो यहां पर फिर स्ट्रक्चर बनेगा that is the second polar body, और यहां पर जो है अब ओवम हमें मिल जाता है, ठीक है। और ये कब हो रहा होता है, तो ये रिप्रोडक्टिव, एडल्ट रिप्रोडक्टिव लाइफ के दौरान ये चीज हो रही होती है। So this is so simple about the oogenesis. इसको आप नोट कर सकते हैं, इसको आप, अ, इसको स्क्रीनशॉट ना निकाल के वीडियो को पॉज करके इसको आप नोट करने की कोशिश करें। इससे क्या होगा, इसको आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये कॉन्सेप्ट जो है आपका वो ज्यादा ही आसान हो जाएगा, ठीक है। तो इसको फिर आप स्क्रीनशॉट नोट करें, फिर हम चलते हैं आगे। इसके बाद हमें मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में देखना है। मेंस्ट्रुअल साइकिल की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में आज भी हमारे सोसाइटी में खुल के बात नहीं की जाती। मेंस्ट्रुअल साइकिल एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में खुल के बात करनी चाहिए, बट क्या होता है यहां पर कि बहुत सारे सोशल कल्चरल वैल्यू, मतलब ये पता नहीं जो जो भी चीज है वो जो नहीं होनी चाहिए वो सारी चीजें एक्शन में आ जाती है और फिर इसके बारे में हम बात नहीं करते। लेकिन ये कुछ ऐसी नॉर्मल केस है जो फीमेल्स के अंदर हो रहा होता है और वो फीमेल प्राइमेट्स के अंदर होने वाला ये कुछ मंथली साइकिल है। ये तभी होता है जब प्रेगनेंसी ना हो। प्रेगनेंसी हो जाता है तो फिर क्या है कि हार्मोन्स का जो बैलेंस है वो बदल जाता है। यहां पर जो इंडोमेट्रियम हमें देखने को मिला था वहां पर इंप्लांटेशन हो जाता है, तो फिर ये मेंस्ट्रुअल साइकिल वहां पर नहीं होता है। पहला मेंस्ट्रुएशन जब किसी फीमेल्स के अंदर देखने को मिलता है उसे हम लोग मेनार्की के नाम से जानते हैं, जो प्यूबर्टी के समय होता है। और जो लास्ट मेंस्ट्रुएशन होता है जिसे हम मेनोपॉज के नाम से जानते हैं, ये करीब करीब 50 साल की उम्र पे हमें देखने को मिलता है। अगर एक मेंस्ट्रुअल साइकिल की बात करें तो इसका ड्यूरेशन होता है करीब 28 टू 29 डेज, 28 दिन भी तुम्हें देखने को मिलेगा। एनसीईआरटी ने कुछ यही दिया है कि 28 से 29 दिन का ये साइकिल हो सकता है। इसको आप नोट करें, फिर इसके बारे में कुछ और डिस्कशन करेंगे हम with the help of graph, ठीक है। तो इसको पहले नोट कर लीजिए और हम चलते हैं इसके ग्राफ को स्टडी करते हैं थोड़ा सा। आ चुके हैं हम इस, इसके ग्राफ पे। तो ग्राफ पे हमें चार चीजें देखने को मिल रही हैं। चार चीजें हम स्टार्ट करते हैं from here, number one, number two, number three and number four. एक चीज तो हमें देखने को मिल रहा है जो यूटेराइन इवेंट है। इस दौरान जो एंडोमेट्रियम का वॉल है उसके बारे में, उसमें कुछ कुछ चेंजेस आते हैं, दैट इज नंबर फोर. ओवरी के अंदर जो हार्मोन्स है, जो ovarian hormone oestrogen and progesterone है, उसके लेवल में भी चेंजेस आते हैं, तो दैट इज नंबर थ्री. ओवे, ओवरी के अंदर भी कुछ चेंजेस आ रहे होते हैं, दैट इज नंबर टू. और एक है पिट्यूटरी के हार्मोन्स जो हैं ये भी चेंजेस कर रहे होते हैं, दैट इज नंबर वन. तो स्टार्ट करते हैं हम यहां से कि ये करीब करीब 28 से 29 दिन का बीच का पीरियड है। यहां पर 15 लिखता है तो यहां पर 14 दिन भी होगा। ये 14वें दिन को हम लोग डे ऑफ ओव्यूलेशन के नाम से भी जानते हैं।
कहानी यहाँ से शुरू होती है जब यहाँ पे मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, that is up to five to six days, चार से पांच दिन का ये खेल है। यहां पर क्या है, इंडोमेट्रियम का वॉल जो है वो धीरे धीरे ब्रेक डाउन हो रहा है, इंडोमेट्रियम का वॉल ब्रेक डाउन हो रहा है। कहानी यहां के बाद फिर से शुरू होती है जब चीजें रुक गई, नॉर्मल पोजीशन आ गया। अब क्या है कि इंडोमेट्रियम का वॉल धीरे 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 क्या हो रहा है, समय के साथ डेवलप करता जा रहा है। इस दौरान क्या होता है, ओवरी के अंदर फॉलिकल्स का डेवलपमेंट हो रहा होता है। ये चौदहवां दिन जब आता है तो ये इस चौदहवें दिन को डे ऑफ ओव्यूलेशन कहते हैं, क्योंकि ये जो ओवम है ये बाहर आ जाता है, मैच्योर फॉलिकल, ठीक है। इसी चौदहवें दिन जब ओव्यूलेशन हो रहा होता है तो पिट्यूटरी के अंदर जो दो हार्मोन्स मौजूद हैं, एक है एफएसएच और दूसरा है एलएच, ये दोनों अपने अपने पीक पर होते हैं। हमें इस पूरे ग्राफ में देखने को मिल रहा है कि ऑलमोस्ट एक यहां पर एक फ्लैट लाइन फॉलो कर रहे हैं, लेकिन चौदहवें दिन जब ओव्यूलेशन होना है उस दौरान ये क्या हुआ, उस दौरान इन दोनों हार्मोन्स ने अपने पीक को पकड़ लिया है, ठीक है। तो ये रही इसकी कहानी। फिर ये ओव्यूलेशन खत्म हो जाता है, फिर ये अपने नॉर्मल लाइन पे ये आ जाते हैं। यहां पर क्या हो रहा है, ओव्यूलेशन हो गया। यहां पर ओव्यूलेशन के बाद कॉर्पस ल्यूटियम बन रहा होता है। ये कॉर्पस ल्यूटियम के बनने से क्या होता है, ये प्रोजेस्टेरोन का जो लेवल है, ये भी प्रोजेस्टेरोन का लेवल जो है वो धीरे धीरे बढ़ना शुरू होता है। और साथ साथ क्या होता है, ये इंडोमेट्रियम का लाइनिंग भी अपने यहां पर इस समय पर अपने पीक पर आ चुका होता है। मतलब 24 से 25 दिन का ये जो समय होता है यहां पर ये भी अपने पीक पे आ चुका होता है। अब क्या होता है, फिर से एक नया साइकिल शुरू होने का समय आ चुका होता है और फिर धीरे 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 ये साइकिल क्या होता है, धीरे धीरे ड्रॉप लेना शुरू होता है। फिर ये प्रोजेस्टेरोन का प्रोजेस्टेरोन का लेवल एंड ईस्ट्रोजन का लेवल ये भी धीरे धीरे ड्रॉप लेते हैं। तो ये साइकिल फीमेल्स के अंदर हर महीने चलती है और इसी साइकिल को हम लोग नाम देते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल का। जो ये पहला पार्ट था इसे हमने मेंस्ट्रुएशन का नाम दिया, मेंस फेज के नाम से भी हम इसे जानते हैं। फिर इस फेज को जो अप टू 14 डेज ये होता है फॉलिकुलर फेज, चौदहवां दिन जो होता है उसे हम लोग डे ऑफ ओव्यूलेशन के नाम से जानते हैं। After that up to 25 days हम इसे कहते हैं ल्यूटियल फेज, जिसका नाम है सेक्रेटरी फेज भी ये होता है। फिर जो नया साइकिल शुरू होता है उसके बाद नया साइकिल शुरू होता है और फिर मेंस फेज, फिर ये फिर मेंस फेज आता है, फिर फॉलिकुलर फेज आएगा, फिर ल्यूटियल फेज आएगा। तो ये साइकिल लगातार चलता रहता है। लेकिन ये जब प्रेगनेंसी हो जाती है, जब प्रेगनेंसी हो जाती है और फीटस आके इस इंडोमेट्रियम के वॉल पर आकर के इम्प्लांट हो जाता है, उस दौरान क्या हो रहा होता है, चूंकि ओव्यूलेशन में उस समय कॉर्पस ल्यूटियम नहीं बनेगा, फिर उस समय क्या होगा, ये वॉल जो है वो डीजेनरेट नहीं होंगे, तो उस समय क्या होता है, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल रुक जाता है। मतलब प्रेगनेंसी अगर हो जाती है, प्रेगनेंसी कंफर्म है, तो मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होगा, हमें नहीं देखने को मिलेगा। तो प्रेगनेंसी कंफर्म करने का एक ये भी सिंबल माना जाता है, अगर मेंस्ट्रुअल साइकिल अपने समय से डिले हो चुका है तो जब ये एक ये भी एक सिंबल है कि टेस्ट करने का कि प्रेगनेंसी पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। तो इसको भी आप नोट कर सकते हो, इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलेंगे अपने इसके नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या देखना है।
तो अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में and this is about the fertilization. तो कहानी अब फर्टिलाइजेशन पर आ चुकी है। फर्टिलाइजेशन की अगर हम बात करें तो fertilization is nothing just the fusion of sperm and ovum. Sperm जो कि हैप्लॉइड है एंड ओवम जो कि हैप्लॉइड है, ये दोनों मिलकर बना दिए जाइगोट। अगर इसके साइट की बात करें तो ये हो रहा होता है एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन पे। समटाइम्स आपको देखने को मिलेगा कि भाई कहां हुआ, तो ये जो फैलोपियन ट्यूब होता है तो आ, हमारे पास चार ऑप्शन है, ठीक है। एक में लिखता है फैलोपियन ट्यूब, आपसे पूछा व्हाट इज द, क्या साइट क्या है ह्यूमंस के अंदर फर्टिलाइजेशन का, तो एक जगह लिख दिया फैलोपियन ट्यूब, दूसरे जगह लिखता है एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन, तीसरे जगह कुछ और लिख दिया समथिंग, एंड चौथे जगह कुछ और लिख दिया। तो हम तुरंत पहला ऑप्शन पढ़ेंगे वो फैलोपियन ट्यूब, इसको टिक कर लेते हैं। फिर दूसरे ऑप्शन में हमें देखने को मिला एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन, तो फैलोपियन ट्यूब कोई गलत आंसर नहीं था हमारा, फैलोपियन ट्यूब में तो होता ही है, लेकिन इससे भी ज्यादा एक्यूरेसी हमें इसमें देखने को मिला कहां, जहां लिखा है एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन। तो आंसर हमारा ऑप्शन टू हो जाएगा। जब हमारे पास दो दो करेक्ट ऑप्शन होते हैं तो हम देखते हैं कि कौन सा ज्यादा एक्यूरेट है, वहां पर एक्यूरेसी को चेक किया जाता है। तो एम्पुलरी इस्थमस जंक्शन, तो फैलोपियन ट्यूब में एक जगह एम्प्यूला था, एक जगह इस्थमस था, तो इन दोनों का जो जंक्शन होता है यही, यही वो जगह है जहां पर, यही वो जगह है साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, यहां पर साइट फॉर फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फिर हम बात करते हैं इंसेमिनेशन नाम का एक चीज है, तो व्हाट इज इंसेमिनेशन? तो this is nothing just the release of semen in female reproductive tract. तो गैमेट का हम जब ट्रांसफर करना होता है तो गैमेट का ट्रांसफर करते हैं तो हम क्या करते हैं कि जब मेल रिप्रोडक्टिव, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से जब सीमेन बाहर आता है और उसको जब फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर जब इंजेक्ट कर दिया जाता है और वहां पर फिर रिलीज कर दिया जाता है, दिस इज कॉल्ड इंसेमिनेशन। तो इसको भी आप नोट कर लो, इसका भी आप स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट की तरफ, ठीक है। अब हम आ चुके हैं अपने पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट की बात करें तो नंबर वन इज जाइगोट और दूसरा है हमारे पास एम्ब्रियोनिक, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, ठीक है। तो जाइगोट है और एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है, ठीक है। ये क्या है, फर्टिलाइजेशन हो गया है, फर्टिलाइजेशन के बाद चीजें कंफर्म है, दैट इज द प्रेगनेंसी हो चुका है, फर्टिलाइजेशन कंफर्म है, जाइगोट बन गया, that is this zygote is two N, ठीक है। अब इसमें सेल डिवीजन होना है, माइटोसिस होना है, फिर एक नया, अ, इंडिविजुअल आगे जाके एक न्यू, अ, एक, अ, फीटस में बदलेगा, फिर एक नए बच्चे में ये कन्वर्ट होने वाला है, ठीक है। तो इस, इसको भी आप नोट कर लो। फिर हम चलते हैं जाइगोट के बारे में कुछ देखते हैं। जाइगोट की बात करें तो हम यहां पर जान रहे हैं कि जाइगोट जो है ये जाइगोट एक टू एन नामक स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब इस टू एन में क्या हुआ, कुछ तो सेल डिवीजन हुआ जिससे ये सिंगल सेल स्टेज जो था ये टू सेल स्टेज में आ गया। एक सवाल यहां पर हमसे पूछ लिया कि बताओ which type of cell cell division occurs here. तो यहां पर हम कहेंगे कि सर यहां पर इक्वेशनल डिवीजन हो रहा था, दैट इज यहां पर माइटोसिस हो रहा था, दैट्स वाई ये टू एन जो है यहां पर दो सेल स्टेज में टूटने के बाद भी टू एन है। दो का यहां पर चार हो गया, चार का यहां पर आठ हो गया और आठ का यहां पर सोलह हो गया, फिर भी ये सब क्या है, टू एन के टू एन है। मतलब अब जितने भी सेल डिवीजन होने हैं वो सारे के सारे माइटोसिस होने हैं। और ये दो सेल से सोलह सेल के बीच का जो स्टेज है इसे हमने ब्लास्टोमियर का नाम दे दिया। बहुत ही खूबसूरत सा स्ट्रक्चर, इसको ड्रॉ करने की कोशिश करो, वीडियो को पॉज करो और ड्रॉ करो, फिर हम चलते हैं आगे, ठीक है। इसके बाद हमारे पास ये जो आठ से सोलह ब्लास्टोमियर था ये मोरेला हुआ, यहां पर माइटोसिस के बाद ये ब्लास्टोसिस्ट में चेंज हुआ। इसकी बात करें तो इस ब्लास्टोसिस्ट में हमें यहां पर कुछ इस तरीके से बहुत सारे इनर सेल मास देखने को मिल रहे हैं। इसे हमने इनर सेल मास का नाम दिया और ये बाहर में जो था जिसे इसे हमने ट्रोफोब्लास्ट का नाम दिया। ये क्या है इसकी बात करें तो गेट एम्बेडेड टू एंडोमेट्रियम और ये फिर इंप्लांटेशन में आगे जाके मदद करने वाला है। इनर सेल की बात करें तो मेक एम्ब्रियो, ये जाकर के एम्ब्रियो बनाने वाला है और इसके पास क्या होता है, इसके पास स्टेम सेल्स होते हैं, ठीक है। इसके पास जो होते हैं वो स्टेम सेल्स होते हैं। तो इसको भी आप नोट कर लो, इसको भी नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम चलते हैं आगे, ठीक है। इसके बाद कहानी आ जाती है, इंप्लांटेशन हो गया। यहां पर एक हमें देखने को मिला था ट्रोफोब्लास्ट और दूसरा देखने को मिला था इनर सेल मास। इसका बात करें तो ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है क्रोनियोनिक विलाई, ठीक है। इसकी बात करें तो ये जो है आउटर लेयर, मिडिल लेयर और inner layer. Outer layer is the ectoderm, middle layer is mesoderm and inner layer is endoderm. इनका यही काम है कि आगे जाकर के कुछ टिश्यूज एंड ऑर्गन्स को ये बनाने वाले हैं। तो ये इंप्लांटेशन की बात की कहानी है, तो इसको भी आप नोट कर लो, इसका भी स्क्रीनशॉट निकाल लो, फिर हम चलते हैं आगे। तो चलते हैं आगे और देखते हैं कि फिर इंप्लांटेशन तो अब हो चुका है, अब इसके बाद हमें क्या देखना है। तो इंप्लांटेशन हो गया सर, बहुत अच्छी बात है। इंप्लांटेशन के बाद अब कहानी आ चुकी है प्लेसेंटा के ऊपर। प्लेसेंटा की बात करें तो एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है, यहां पर नहीं लिखा है, लिखा होना चाहिए था, मैं लिख देता हूं यहां पे डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है, ये डिस्क लाइक स्ट्रक्चर है, इसको भी आप नोट कर सकते हो, ठीक है। फिर ये कहता है कि chorionic villi plus uterine tissue, इससे मिला है ये। Structural and functional unit between foetus and mother. यहां पर हम करेंगे कुछ कमाल, फीटस एंड मदर को हम करेंगे अलग कलर से हाईलाइट, जस्ट because की ये फीटस एंड मदर के बीच में कनेक्टिंग लिंक है और ये एक फंक्शनल यूनिट है। यही वो चीज है जो इन दोनों को जोड़ता है। इससे क्या होता है, connected to embryo by umbilical cord, umbilical cord से जुड़ा होता है। इसी रास्ते से क्या होता है, ऑक्सीजन की सप्लाई करवाई जाती है, न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करवाई जाती है from the mother body to foetus. और फिर फीटस में जो एक्सक्रीटरी वेस्ट बनते हैं like CO2 and other waste, उसको फीटस के बॉडी से कलेक्ट करके फिर मदर के बॉडी में ट्रांसफर करवाया जाता है।
मतलब मदर का यहां पर रोल ये आ जाता है कि मदर क्या करती हैं, अपने बच्चे को जब पाल रही होती हैं अपने वोम में, उस दौरान वो उस बच्चे को न्यूट्रिएंट्स देती हैं, माँ अपने बच्चे को ऑक्सीजन का सप्लाई देती हैं, मतलब जितने भी अच्छी चीजें हैं उन्हें दे करके, और उस फीटस से जितने भी एक्सक्रीटरी वेस्ट है इन सारी चीजों को कलेक्ट किया जाता है। इस कलेक्शन के दौरान जो मदर्स के अंदर न्यूट्रिएंट्स जाने चाहिए उसका मात्रा ज्यादा होता है, यहां पर ऑक्सीजन की सप्लाई बिल्कुल टाइम पे होनी चाहिए, तो ये सारी चीजें मिलकर के प्लेसेंटा को बनाती है और ये उसका रहा फंक्शन। इसको आप नोट कर सकते हो, आप इसका आप स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो। फिर हम चलेंगे अपने इसके नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो नेक्स्ट पार्ट में हमें आफ्टर प्लेसेंटा हमें डिस्कस करना है, इसी के बारे में थोड़ी सी और बात है। ये एक एंडोक्राइन टिश्यू के तरह भी बिहेव करता है। अब ऐसा ये क्यों करता है? क्योंकि इसके अंदर हमें कुछ हार्मोन्स देखने को मिलते हैं, हार्मोन्स का ये सिक्रेशन करवा रहा होता है, और वो हार्मोन है, एक है एचसीजी, एचपीएल, फिर है प्रोजेस्टेरोन एंड ईस्ट्रोजन। ये कुछ चार हार्मोन्स है जिसका ये सिक्रेशन करवा रहा होता है। एक एक करके देखते हैं। एचसीजी जो है human chorionic gonadotropin, HPL human placental lactogen, इन सारे चीज का ये सिक्रेशन करवा रहा होता है। और यहां पर अभी हमने देखा कि मदर्स क्या हैं, ये सारे, अ, मतलब ये सारी चीजें हो रही कि उस बच्चे को किसी भी तरीके की कमी नहीं होनी चाहिए, न्यूट्रिशन, ऑक्सीजन सारी चीजें प्रोवाइड करवाई जाती हैं। एक रिलैक्सिंग है, ये ओवरी के द्वारा सिक्रीट करवाया जाता है ये हार्मोन, ठीक है, इसको आप नोट कर लें। फिर हम आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या देखना है सर? तो नेक्स्ट पार्ट में हमारे पास है जेस्टेशन पीरियड। जेस्टेशन पीरियड के बारे में आपने सुना होगा, ये वो समय काल है जिस समय काल को, अ, मतलब ये वो समय काल है जिसमें क्या होता है, जाइगोट से एक कंप्लीट बेबी का डेवलपमेंट हो रहा होता है। ये पीरियड ऑफ डेवलपमेंट है। तो ये क्या होता है, ये पीरियड ऑफ डेवलपमेंट है, ये पीरियड ऑफ डेवलपमेंट है। और किसका डेवलपमेंट होना है सर यहां पे? तो यहां पर डेवलपमेंट होना है, आपको बता दिया जाए कि यहां पर ये जो जाइगोट था, ये जाइगोट जो सिंपल एक सेल का बना था, सिंगल सेल स्ट्रक्चर था, इससे एक बेबी जब तक ना बन जाए, ठीक है, ठीक है। इसकी बात करें तो इंसान के अंदर ये 9 महीने का होता है। पहले महीने में हार्ट का डेवलपमेंट होता है। सेकेंड मंथ की बात करें तो लिम्स एंड डिजिट्स हमें देखने का डेवलपमेंट देखने को मिलता है। थर्ड मंथ में हमें मेजर ऑर्गन सिस्टम डेवलप होते दिखते हैं। फिफ्थ मंथ में हमें हेयर्स ऑन हेड दिख जाते हैं। सिक्स्थ मंथ में body hair, eyelids and eyelashes हमें देखने को मिलते हैं। सातवें, आठवें और नौवें महीने में इन सब में धीरे धीरे डेवलपमेंट होता है और फाइनली जब 9 महीने का समयकाल पूरा होता है तो वो बेबी जो है वो कंप्लीट तरीके से मैच्योर एंड डेवलप हो जाता है। आफ्टर that, after that जरूरत होती है उस बच्चे को बाहर लाने की, इस दुनिया में लाने की। तो फिलहाल इसको आप नोट कर लो, स्क्रीनशॉट निकालो, फिर हम आगे के डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। आगे के डिस्कशन को कंटिन्यू करते करते हमारे पास ये टॉपिक आ गया, that is about the parturition.
This is nothing just the birth of a child. जो बच्चा नौ महीने के समय काल के बाद पूरे तरीके से डेवलप हो चुका है, अब जरूरत है कि उसके जन्म की, तो बच्चे के जन्म को हम लोग पार्चुरेशन के नाम से जानते हैं। ये क्या कहता है, ये एक सिग्नल दे रहा होता है सबसे पहले जब फीटस डेवलप हो जाता है और प्लेसेंटा, इनके डेवलपिंग फीटस और प्लेसेंटा की तरफ से एक सिग्नल मिलता है। इस सिग्नल में कहा जाता है माइल्ड यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन। यूटेरस जो था इस यूटेरस में हो रहा होता है, इस यूटेरस में कॉन्ट्रैक्शन, इस कॉन्ट्रैक्शन के कारण दर्द से दर्द जनरेट होता है फीमेल्स में, मदर्स के अंदर। उस दर्द में क्या होता है फिर, उस दर्द में फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स और ये सारी चीजें क्या हैं, ऑक्सीटोसिन को ट्रिगर करती हैं। अब जब दर्द हुआ तो हॉस्पिटल का रास्ता देखा गया। जब हॉस्पिटल में जब बर्थ देने की बात आई है तो इस यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन से क्या होता है, एक प्रेशर जनरेट होता है, प्रेशर जनरेट होता है और उस बच्चे के ऊपर प्रेशर दिया जाता है और फिर वो बच्चा जो है वो बाहर आ सके। समटाइम्स यहां पर क्या होता है, यहां पर एक चीज लिखा है दैट इज द ऑक्सीटोसिन। कभी कभी मदर्स के अंदर ये लेवल ऑफ ऑक्सीटोसिन जो है वो बहुत ही कम होता है, इसके कारण क्या होता है, ये यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शन जो है वो नहीं हो पाता। अब ऐसा नहीं हो पाता है तो क्या जो नॉर्मल डिलीवरी होती है बच्चों की वो नहीं हो पाती। तो इसको कंप्लीट करने के लिए बाहर से ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन भी दिया जाता है। ऑक्सीटोसिन के इंजेक्शन से क्या होता है, इस यूटेराइन में कॉन्ट्रैक्शन होता है, रिलैक्सेशन होता है और क्या होता है, दर्द बढ़ता है, दर्द बढ़ता है और फाइनली इससे क्या होता है कि एक बच्चे को जन्म दिलवाया जाता है। और इस ऑक्सीटोसिन की बात करें तो इसे हम लोग बर्थ हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। ये क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट्स यूटेराइन मसल्स। तो ऑक्सीटोसिन का अगर रोल पूछा जाए तो this is the birth hormone. इसके बारे में बोला जाए तो दिस इसका काम है कि ये यूटेराइन मसल्स जो है इसको कॉन्ट्रैक्ट करवाता है और इससे क्या होता है कि बर्थ ऑफ ए बेबी जो है वो इजिली कंप्लीट हो पाता है। ठीक है, आगे चलें, आगे बढ़ते हैं और अब हमारे पास है एक last term that is about the lactation. बच्चे का जन्म हो गया, अब जरूरत है कि उसका पेट भरा जाए। तो हमने डिस्कस किया था अबाउट मैमरी ग्लैंड। तो ये मैमरी ग्लैंड्स जो होते हैं ये मिल्क का प्रोडक्शन करवाते हैं। ये मैमरी ग्लैंड मिल्क का प्रोडक्शन करवाते हैं। मिल्क के प्रोडक्शन के दौरान जो आफ्टर बर्थ, ये बच्चे का जब जन्म होता है तो बच्चे के जन्म के बाद इनिशियल कुछ डेज में जो मिल्क प्रोड्यूस होता है उसे हम लोग कोलोस्ट्रम के नाम से जानते हैं। इनिशियल मिल्क को हम लोग कोलोस्ट्रम के नाम से जानते हैं। ये क्या होता है, येलोइश कलर का होता है। अगर हम इसकी बात करें तो अगर हम इसकी बात करें तो ये येलो कलर का होता है, ठीक है, ये येलो थिक मिल्क होता है। और ये इसका खास बात यह है कि इसमें एंटीबॉडीज देखने को मिलते हैं। तो कहा जाता है, कहा जाता है बीच में हमारी सरकार ने टीवी पर एड्स भी चलाए थे कि जब बच्चे का जन्म होता है तो सबसे पहले उसे मां का पीला गाढ़ा दूध पिलाना चाहिए। हमारे फैमिलीज में अलग-अलग धर्म में ये रिवाज होता है, किसी में शहद को उस बच्चे को चटाया जाता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा थिंग्स होती है। तो उन सारी चीजों को साइड रख के सबसे पहला आहार जो है ये कोलोस्ट्रम उसको दिया जाना चाहिए, जस्ट because कि इसके अंदर वो एंटीबायोटिक्स हैं, जिससे उस बच्चे को बाहर आ, वो भी बच्चा कहाँ है, बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्शन में था, अब उस एनवायरनमेंट में आ चुका है। अब इस एनवायरनमेंट में आने के बाद उस बच्चे को बहुत सारी चीजें अटैक कर सकती हैं, तो वो बच्चा उससे बचेगा तभी जब उसके अंदर बहुत सारे एंटीबॉडीज हो जाएंगी। तो ये कोलेस्ट्रम जो है वो रिच इन एंटीबॉडीज होता है। इससे क्या होता है, उस बच्चे के अंदर एक ऐसा इम्यून सिस्टम डेवलप होता है जिससे वो बच्चा कई सारी बीमारियों से बच सकता है। सो that is why हमें ये देना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसको आप नोट करेंगे, इसके बाद हम करते हैं अपने इस चैप्टर को सम अप। ठीक है, तो इस चैप्टर को हम करेंगे सम अप। तो इस चैप्टर में हमने कहानी शुरुआत की मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम से फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक गए, हमने फर्टिलाइजेशन को देखा, हमने इंप्लांटेशन को देखा, हमने मेंस्ट्रुअल साइकिल के बारे में डिस्कशन किया, हमने मैमरी ग्लैंड्स के बारे में डिस्कशन किया, एक बच्चे के जन्म से लेके उसको किस तरीके से फीड किया जाता है इसके बारे में डिस्कशन किया। तो इन सारी डिस्कशन के बाद कंप्लीट होता है हमारा human reproduction नामक चैप्टर का mind map. उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया है तो आप कमेंट करके पूछेंगे कि सर यहां पर, यहां पर ये वाला जो पॉइंट था या फिर ये टॉपिक था ये समझ में नहीं आया, तो आपको रिप्लाई करके जरूर समझाया जाएगा कि क्यों नहीं आपको समझ में आया, यहां पर क्या पॉइंट्स होने चाहिए थे। इसके बाद हम इस चैप्टर से डिस्कस करने वाले हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और आपके इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर मिलता है आपको बिल्कुल ही free and quality education. Free education देने की मुहिम ने हमने आपके लिए हजारों वीडियोस बनाए हैं। अगर आपको वीडियो ढूंढने में परेशानी हो रही है तो आप आ सकते हैं हमारे वेबसाइट और ऐप पे, आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप www.magnetbrains.com पर आकर के आप अपने क्लास, सब्जेक्ट, लेक्चर को सेलेक्ट करके वीडियोस को एंजॉय करके अपने कैरियर में बहुत अच्छा कर सकते हैं। तब तक के लिए हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ। Tata, bye bye.